आपके पास Samsung का कोई भी हैंडशेट है उस हैंडशेट में आप जो लगाई हुए हैं और आप गलती से भूल गए हैं आप उसको अनलॉक नहीं कर पाने तो आज हम आपको एक बहतरीन ट्रिक बताने वाले हैं कि अगर वो ट्रिक अगर आप सीख लीजेगा तो आप भी किसी को हिल्प कर पाएंगे और एक आप मास्टर बन जाएगा स्मार्फोन का जिहां देखे हमारे हाथ में एक सैंसंग का एक स्मार्फोन है जो यहां पर छे डिजिट का पासबर्ट लगा हुआ देख रहें तो इस वीडियो हम यहीं सिखाने वाले हैं कि इस पासबर्ट को हम कैसे स्टेप लेंगे और ऑफ्लाइन मोड से इस फोन को हम रिसेट करेंगे बीना डाटा लॉट्स की हुए आपको हम सर्विस सेंटर भी नहीं जाने देंगे इसी काम के लिए बहुत सारी लोग सर्विस सेंटर चले जाते हैं और वहां पे 300-400 पे देखर के चले आते हैं और यहां पर देख़ेगा आपका एर प्लेन मोड या तो फ्लायन मोड यहां पर इस तरह से एक्टिश करदें आ हैं यहां से अपका फोन चला जाएगा देखने यहां चला आपको चलेए लॉकिंग alar फेस पे जब लॉकिंगhole Palas and практически को इसन स्वीए लीडिक और यहां पे यहां यह code आप अपने Samsung का handset में यह same digit डालिए यह और इसके बाद डालने का लास्ट में हैज लगा दीजेगा और यहाँ पर इस तरह से call करना है जैसे ही call वाला बटम पिरिस कीजेगा तो ओके देखने के लिए मिलेगा आपको ओके कर देना है और यहाँ पर आपको पांच बार करना है यह मेरा पांच बार यहाँ पर कंप्लीट होगा अब इसको यहाँ सटा देजे इसको हटाने के बाद अब गूगल फर्पी कोट है जो लिए गूगल फर्फि कोड है जो समसंग के लिए अगर आपके पस ओपो है समसंग शेको को पीवो तूसके लिए अलग गूगल फर्पी कोड आता है तो आप सब्सक्राइब कर 5 उपके आफने कॉन सा हैंसेट है इस गोगल फर्पी से कॉल करना है तीन बार नET अबित पहल सही प्रेस करूँगा ये फोन अनलोक हो जागा जी हां दोस्तों देखिएगा हैज में जैसे ही प्रेस करूँगा ये फोन अनलोक हो जागा देख रहे हैं जी हां दोस्तों देख रहे हैं ये फोन अनलोक हो गया है है ना बहुत बेमिसाल ट्रिक तो फिर्ट्स आप भी कीजेगा हमारी टीम आपको हेल्प करेगी